नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आपका मैं हूँ आपके साथ मरूरा सकते ना आज की खबर में हम बात करेंगे उस खबर की जिसकी चर्चा पूरे देश में हो रही है फैसला तो असम से लिया गया लेकिन ये पूरे देश की राजनीति को प्रभावित करता है लेहाजा चिंगारी असम से उठी लेकिन जंगल में आग की तरह पूरे देश में फैल गई राजनीति इस वक्त जोर शोर से हो रही है आखिरकार के सतने के कि राजनीतिक बयान आ रहे है ये तो आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले वो फैसला जा लिजिए जिसको लेकर सियासत गर्म है फैसला असम मिलिया गया है विदासवा अध्यक्ष विश्वजी देवारी के तरफ से फैसला लगया गया जिसमें जुमे के नमाज पर मिलने बाले ब्रेक को खत्म कर दिया गया है दरसल असम विधासवा में दो घंटे का बारा से लेकर दो बज़े तक का ब्रेक मिलता था जुमे के दिन यानि की फ्राइडे के दिन नवाज के लिए चाहे वो मुस्लिम करमचारी हो या फिर मुस्लिम विधायत हो अब उसको खत्म करने का काम विधासवा ने किया है खुद मुख्यमंत्री हिमत विस्वा सर्वा ने त्वीट के जरीजवारी में जानकारी दी विनासवा अध्यक्ष का शुक्रिया दा किया और उन्होंने बताया कि 87 साल पुराने नियम को खत्म करने के साथ उपने के विशक बोच को भी हमने खत्म कर दिया है अब आप कहेंगे उपने विशक बोच कैसे दरसल ये 87 साल पुराना नियम है यानि कि 1937 में मुस्लिम लीग के सयद सादुल्ला ने ये नियम बनाया था जब अंग्रेजों का शाषन हुआ करता था आकिरकार उस नियम को खत्म कर दिया गया अब वो नियम इतिहास बन गया है काल से ये प्रैक्टिस को बन कर दिया गिया है लेकिन ये पैतला व्यपक्ष को पूटी आंक नहीं सुहा रहा तरह तरह का बयान वाजी हो रही है आज एडी के नेता ते जसी आदव ने कहा है कि एक सस्ती लोग प्रियता का तरीका है माध्धम है और उन्हें कहा कि एक चाहते हैं और ये भाजपा के लोग को ने मुसल्मान भाईयों को एक सौफ टार्गेट बना लिया है समाजवादी पाचे के नेता है उनकी तरफ से भी प्रतिक्री आई कि ये जो दो घंटे मिलता था ये जAmैं कि दो क्राहिम करने के लिए नहीं मिल रहे थी नमास पढ़ने जा रहा ही कोई क्राहईम करने थोड़ी जा रहा है आपके सोचने का अंदास देखिए क्या है ये तो यही चाहते हैं कि देश के अंदर सिर्फ हिंदू ही रहें और बागी देश में कोई ना रहें नहीं उनका कोई रिश्वल फालो हूँ हलाकि तरण गोगोई जो की वीजेपी की नेता है सरकार के फैसले का उन्होंने वचाव करते हुए कहा कि विशेश प्रिवलेज किसी भी वर्थ को नहीं मिलनी चाहिए ऐसे तो हिंदू भी खड़े हो सकते हैं और वो ये मांग कर सकते हैं कि दो घंटे का ब्रेक हमें भी चाह होगा हट दिन की तरह शुक्रवार को भी विनासवा में कामकाज सुचारू रूप से चल सकेगा और इसलिए हमने फैसला लिया है अब ये तो रही सरकार की बात ये तो रही राज़ीतिक बयानवादी लेकिन इन सब के बिच में इसके इतिछास के बारे में भी जा लिजिए कि आकिकारी फैसला क्या कहता है और जिस तरएकिकार इस पर इतना बबाल क्यों मचा हुआ है इसके background को भी आप समझेए दरसल ये जो फैसला लिया गया है जुमेकी इनवाज के break को खत्म करने का उससे एक दिन पहले भी हेमत विश्वा सरकार ने बहुत बड़ा फैसला लिया था उनोंने साथ तोर पर कहा था कि काजी अब निका और तलाक नहीं करा सकेंगे यानि कि जो मुस्लिम का बल से अगर वो विभा कराना चाहते तो उनके लिए रजिस्टेशन अनिवार हो गया है इसके साथ साथ वो ये ऐलान कर चुके हैं कि वहुववा पर रोक लगाने का काम आगे आने वाली समय में वो करेंगे साथ ये आपने देखा कि डेमोग्राफी को लेकर जो असन में बदल रही उस पर भी चिंता जाहिर की थी हमद विस्वा सर्मा ने और उनने काता कि मिया भूमी का नाम लेते हुए श्वेत पत्र जारी वो करेंगे इस तरीके का अलान उनने किया था इसके साथ आपको याद होगा कि लव जिहाद पर भी वो बड़े फैसले ले चुके हैं साथी हिंदू-Muslim लेंट ट्रांसफर को लेकर भी वो बड़े फैसले ले चुके हैं ये कई तरीके के फैसले हैं जो ये दिखाता है कि हेमद विस्वाय सर्मा की जो राजनितिक एजेंटा है वो पूरी तरह से क्लियर है और इसलिए विपक्ष यहां पर विफरा हुआ है लगातार उनकी सरकार पर कई सवाल खड़ी कर रहा है ये तो आपने राजनितिक बयानव प्रख्ष कर विपक्ष्ष कर आम लोग क्या सोचते हैं यानि आप लोग क्या सोचते हैं यह जो फैसला लिया गया है दो गंटे का जो ब्रेक मिलता था जुमे की नवाज के लिए उसको खत्म करना क्या सही है क्या आपको लगता है कि यह एक प्रोड़क्टिविटी नहीं हो सकता था आप इस फैसले को किस तरीके से देखते हैं क्या सोचते हैं कमेंट के जरीए जरूर बताईए और जादा से जादा इस वीडियो को शीर कीजिए तमस्कार